Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों स्वागत करता हूं मैं आप सभी का अपने यूट्यूब के चैनल के ऊपर। दोस्तों और इस चैनल का मकसद आपको पता है, केवल और केवल यहाँ पर वेल्थ क्रिएशन के आइडियाज़ दिए जाते हैं और उसी के रिगार्डिंग ही आपको सारी चीज़ें बताई जाती हैं। तो दोस्तों आज मैं एक ऐसे स्टॉक का जिक्र करने वाला हूँ जिसने दोस्तों एक साल में बहुत ही भयंकर प्रदर्शन करके दिखाया है। उसकी वजह भी काफ़ी है और उसके में उस स्टॉक में आपको इन्वेस्ट करना है या नहीं करना, उसमें मेरा कोई सेल्फ डिसीजन नहीं, वो आप खुद डिसीजन लीजिएगा और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह से इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं आप। बाकी तेज़ी कंपनी में लगातार अच्छी देखने को मिल रही है। कौन सा स्टॉक सब कुछ दिखाएंगे, बस आप वीडियो के अंदर बने रहिएगा। शुरुआत करते हैं हम वीडियो की। तो भाई लोग मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे दीपक फर्टिलाइज़र के स्टॉक की। वो आप देख रहे हैं लगातार इस स्टॉक में आग लगी हुई है, इतनी भयंकर तेज़ी। आखिर ये तेज़ी है क्यों? बाई करें या रुकें, बाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, वो भी ये देखेंगे। तो दोस्तों इसी के बारे में आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। दीपक फर्टिलाइज़र के अंदर अच्छी खासी तेज़ी लगातार देखने को मिली है। जब से क्वार्टर फोर के अच्छे खासे इसने रिजल्ट प्रेजेंट किए थे उसके बाद ये स्टॉक रुकने का नाम नहीं ले रहा है और मात्र सौ रुपये से कम वाला स्टॉक आज के दिन ऑल टाइम हाई चार सौ छप्पन रुपये का लगा चुका है। तो दोस्तों क्यों ऐसी इतनी तेज़ी है तो वो उसके बारे में बात करूंगा। उससे पहले कहना चाहता हूं, अगर आए हैं चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अच्छा लग जाए वीडियो तो लाइक भी कीजिएगा दोस्तों। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे आज के दिन दीपक फर्टिलाइज़र के अंदर किस तरीके से कामकाज हुआ है, सबसे पहले उसके बारे में बात करेंगे। आप जानते हैं फर्टिलाइज़र सेक्टर की कंपनी तो एग्रोकेमिकल से इसका सीधा संबंध है। तो आज के दिन की बात करें तो एनएसई पे करीब तेरह परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है, चार सौ अड़तालीस पे क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज तीन सौ छियानवे, आज ओपनिंग हुई तीन सौ पचानवे रुपये पे। उसके बाद दोस्तों चार सौ छप्पन रुपये के ऊपर का हाई लगाया और दिन का लो तीन सौ सत्तर रुपये का था। मतलब जब स्टॉक खुला तो, तो बहुत नीचे था दोस्तों, लेकिन गजब का मोमेंटम स्टॉक ने आज के दिन दिखाया और चार सौ छप्पन दोस्तों इसने अपना ऑल टाइम हाई आज के दिन ही हिट किया है दोस्तों। तो इस स्टॉक में इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। उससे पहले ये बताने चाहता हूँ कि इसमें तेज़ी की आखिर वजह यह है दोस्तों, पहली कि दोस्तों इस बार मानसून बहुत ही बेहतरीन नज़र आ रहा है, टाइम पे नज़र आ रहा है, तो सारी एग्रोकेमिकल कंपनियों को अच्छा खासा इसका फ़ायदा मिलेगा, पहली चीज़। दूसरी पॉइंट दोस्तों तेज़ी की वजह यह है कि गवर्नमेंट इन सभी एग्री से रिलेटेड कंपनियों को, मतलब एग्रीकल्चर से रिलेटेड कंपनियों या फर्टिलाइज़र से रिलेटेड कंपनियों को अच्छा खासा सपोर्ट करती है। तो दोस्तों इसमें भी तेज़ी इसकी तेज़ी की वजह एक ये भी है दोस्तों, तो गवर्नमेंट पूरा ध्यान रख रही है इस टाइप की कंपनियों का दोस्तों। दोस्तों तेज़ी की एक और ये वजह हो सकती है। अभी यदि बात करें हम एक साल में करीब 330 परसेंट के आसपास का मूव दे चुका है। जैसे मैं बताया हूँ कि मार्केट कैप की बात करें करीब तीन हज़ार आठ सौ बावन करोड़, तो ये एक स्मॉल कैप कंपनी है। पी वैल्यूएशन 10 से 11 के बीच में फ़िलहाल देखने को मिलता है, जो कि सस्ता कह सकते हैं आप। तो दोस्तों आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या है जो कि मुझे नज़र आ रही है? प्रॉब्लम दोस्तों इसमें के शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखने को मिल रही है और वो कितनी है वो नहीं है वो तो बात की बात है दोस्तों, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम नज़र आती है मेरे को खासकर। तो आइए आपको मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करता हूँ, तो थोड़ा आप ध्यान दीजिएगा। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न के अंदर जो डेटा हमें दिखाई दे रहा है तो आप इस पर देखिए, थोड़ा प्रमोटर की जो होल्डिंग है दोस्तों वो करीब पचपन दशमलव आठ जीरो परसेंट की है। एफ I I की होल्डिंग तीन परसेंट से ज़्यादा की है, म्यूचुअल फंड की होल्डिंग एक परसेंट से कम, इंश्योरेंस कंपनी की होल्डिंग आधे परसेंट से कम, नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर करीब उनतालीस दशमलव छः एक परसेंट की होल्डिंग रखते हैं दोस्तों। अभी प्रॉब्लम की बात कहाँ है, तो वो प्रॉब्लम मुझे यहाँ नज़र के आ रही है दोस्तों कि दोस्तों जो प्रमोटर की इसमें होल्डिंग, मतलब मेजोरिटी शेयर होल्डर तो प्रमोटर के पास है, प्लेज मोटर होल्डिंग मतलब जितनी भी प्रमोटर की पचपन परसेंट की होल्डिंग है उसमें से दोस्तों छिहत्तर परसेंट अभी एक गिरवी रखी है। तो दोस्तों गिरवी रखने हुए शेयर में दो बात हो सकती है, पहली कि कंपनी में कर्जा है तो गिरवी है, या दोस्तों अपने बिजनेस को एक्सपेंशन देने के लिए, बिजनेस को थोड़ा पुल अप देने के लिए भी स्टॉक को प्लेज कराया जाता है। पर ये जो क्वांटिटी है दोस्तों छिहत्तर परसेंट वो ज़्यादा दिखाई दे रही है। तो इस स्टॉक में स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले ज़रूर अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की आप सलाह लीजिएगा। म्यूचुअल फंड की बात करें तो तीन स्कीम का पैसा है, एफ I I की पैंतीस स्कीम का पैसा, प्रमोटर विथ हाईएस्ट होल्डिंग दोस्तों बयालीस दशमलव चार छः परसेंट की होल्डिंग के साथ बैठे हैं। वहीं high highest public share holder जो हैं वो पॉइंट टू सिक्स परसेंट की होल्डिंग के साथ इस स्टॉक में बैठे हुए हैं। और यदि आप बात करें इंडिविजुअल इन्वेस्टर मतलब रिटेल निवेशक, वो अच्छे खासे स्टॉक के अंदर बैठे हुए हैं तीस दशमलव पाँच तीन परसेंट। तो इस बात को आपको याद रखना है, स्टॉक में एक प्रॉब्लम थोड़ी सी है तो स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले सलाह जरूर ले लेनी है अपने से जानकार व्यक्ति की। एक दी दोस्तों बात करें इसके बावन हफ्ते लो और हाई की, तो दोस्तों 52 वीक लो जैसा मैंने आपको बताया सौ रुपये से नीचे नाइन्टी एट रुपीज़ का हाई आज के दिन हिट किया है चौदह जून, वो भी कितना दोस्तों चार सौ छप्पन रुपये से ऊपर का। तो दोस्तों तेज़ी तो लगातार इसमें बनी हुई है, वो तो आपने देख ही लिया। और जिसमें तेज़ी की वजह ये है दोस्तों कि डिमांड बहुत ज़्यादा हाई है इस सेक्टर में। और यदि बात करें जब मार्केट क्लोज हो रहा था तो इसमें बाइंग क्वांटिटी करीब चार हज़ार पाँच सौ चौहत्तर शेयर की लगी थी। बात करें अगर सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी की, मतलब किस किस तरीके की डिलीवरी उठाई गई है स्टॉक में आज के दिन, तो आपके सामने आ चुका है डेटा सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी का। क्वांटिटी जो ट्रेड हुई दोस्तों वो करीब छियालीस लाख तिरासी हज़ार एक सौ अट्ठाईस शेयर की हुई, जो डिलीवरेबल क्वांटिटी है बारह लाख दो हज़ार बत्तीस शेयर की। परसेंटेज ऑफ डिलीवरी पच्चीस परसेंट से ज़्यादा है, जो कि ठीक ठाक आप कह सकते हैं, ना कम है ना ज़्यादा है। तो दोस्तों इस स्टॉक में इन्वेस्ट करने से पहले ज़रूर आप सलाह लीजिए अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की। आइए एक बार इसकी रिटर्न की प्रोफाइल देखेंगे हम लोग। तो दोस्तों बात अगर आज के रिटर्न की करें तो आपके सामने स्क्रीन पे करीब तेरह परसेंट के आसपास के रिटर्न देखने को मिलते हैं। और आप बात करें अगर एक वीक की तो दोस्तों पचास परसेंट का मूवमेंट, वजह एक बार और ट्वेंटी परसेंट का इसने सर्किट हिट किया था बीच में, और तेज़ी थमने का नाम नहीं ले रही दीपक फर्टिलाइज़र में। एक महीने में करीब करीब साठ परसेंट के रिटर्न दे चुका है, जो कि दोस्तों बहुत ही खतरनाक रिटर्न माने जा सकते हैं। और बात करें अगर छः महीने की तो गजब रिटर्न है एक सौ सत्तर परसेंट के। इस साल की जब से शुरुआत हुई है दोस्तों एक सौ तिरासी परसेंट का मूव दिया है। बात अगर आप करेंगे वन ईयर की तो वन ईयर में दीपक फर्टिलाइज़र का स्टॉक दोस्तों तीन सौ परसेंट से बड़ा मूव देता दिखाई दिया। पाँच साल की बात करें तो एक सौ बानवे परसेंट के रिटर्न है मात्र। और यदि बात करेंगे आप और लंबी दूरी की, मतलब जब से मार्केट में ये है, तो दोस्तों बताना चाहूँगा उन्नीस सौ निन्यानवे से लेके अब तक दोस्तों अट्ठाईस सौ इक्कीस परसेंट के रिटर्न है। मतलब दोस्तों सीधा है बाईस वर्ष के अंदर पैसा इसने उनतीस गुना लगभग किया है। तो ये है इसकी रिटर्न की प्रोफाइल। बाकी आपको इन्वेस्ट करना है नहीं करना है आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की ज़रूर सलाह लीजिए। मेरा इसमें कोई ना तो कोई बाई रिकमेंडेशन है ना सेल रिकमेंडेशन है। दोस्तों अच्छा लगे वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching.